आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, पैलाग। आज मैं उत्तराखंड के जंगलों में पाई जाने वाली लिंगड़े की सब्जी बनाकर दिखा रही हूँ, लेकिन सब्जी बनाने से पहले मैं आपको इसका परिचय दूंगी। उत्तराखंड के जंगलों में तरह तरह की औषधि वनस्पतियां हैं जिनका प्रयोग करके हम खुद को स्वस्थ रख सकते हैं। उनमें से एक औषधि वनस्पति है लिंगड़ा, जिसका सब्जी के रूप में उपयोग करके हम बीमारियों से बच सकते हैं। डॉक्टरों के अनुसार लिंगड़ा में calcium, potassium, iron, protein, fibre, vitamin C पाया जाता है। लिंगड़ा एक ऐसी जंगली वनस्पति है जो उत्तराखंड और अन्य हिमालयी राज्यों के जंगलों में नमी वाले स्थानों में उगता है। इसको उत्तराखंड में कई नामों से पुकारे जाता है। कोई लिंगड़ा कहता है, कोई लिंगड़े कहता है, कोई ल्यूण कहता है, कोई लिंगड़ कहता है। दुनिया भर में लिंगड़ा की लगभग चार सौ प्रजातियां पाई जाती हैं। आज मैं लिंगड़े की सब्जी बनाकर दिखा रही हूँ। यह सब्जी बनानी बहुत सरल है। आप पूरे वीडियो देखें और देखें कि लिंगड़े की सब्जी कैसे बनाई जाती है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। अपनी उत्तराखंड की संस्कृति, अपनी उत्तराखंड का खान पान को जन जन तक पहुंचाने का प्रयास कीजिए। चलिए शुरू करते हैं लिंगड़े की सब्जी कैसे बनाई जाती है। सब्जी बनाने से पहले लिंगड़ा को गर्म पानी में दस मिनट तक भिगाकर रख दें। उसके बाद साफ पानी से धो लें। गर्म पानी से धोने से लिंगड़ा में जो भी गंदगी है वो बिल्कुल निकल जाएगी और साफ हो जाएगी। सब्जी धोने के बाद लिंगड़े को बारीक बारीक काट लेना चाहिए। लहसुन छील कर रख दें, प्याज को बारीक बारीक काट लें और टमाटर को बारीक बारीक काट लें। टमाटर में हरी मिर्च भी काट लें। हरी मिर्च से सब्जी का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। कढ़ाई में सरसों का तेल डाल लें। जब तेल बिल्कुल गर्म हो जाए, उसमें से धुआं निकलने लगे तो तेल में प्याज डाल दें। प्याज को बिल्कुल ब्राउन होने तक भूनें। प्याज को भूनने तक हम लोग मसाला बना लेते हैं। हमने लहसुन को बारीक करके पीस लिया है। अब इसमें हम लोग दो चम्मच धनिया पाउडर डालते हैं। मिर्च हम कम डालेंगे क्योंकि हमने इसमें पहले ही हरी मिर्च डाली है। हल्दी चंद डाल लेते हैं एक चम्मच और साथ में एक चम्मच गरम मसाला डालते हैं और नमक को स्वाद के अनुसार बाद में मिला लेंगे। अभी हमने ये सब मसाला तैयार किया है। अब हमारा प्याज भुनने वाला है। अब जब प्याज भुन जाएगा तो उसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे। प्याज के बाद टमाटर डाल दिया है हमने और टमाटर को हमने पकने के लिए रख दिया है। जब ये टमाटर बिल्कुल गल जाएगा उसके बाद हम इसमें मसाला डाल देंगे। अब हमारा टमाटर भी गल गया है। अब हम लोग इसमें मसाला डाल देते हैं। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, न ज़्यादा नमक डालें न कम डालें। अब हमारा मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम इसमें सब्जी डाल देते हैं। लिंगड़ की सब्जी इसमें हमने डाल दी है और इसमें हमने मसाला अच्छी तरह मिला दिया है। मसाला मिलाने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और हल्की आंच पे एक ढक्कन लगाकर इसको पकने के लिए रख देंगे। लिंगड़े की सब्जी पक चुकी है और देखने में ही बड़ी स्वादिष्ट लग रही है। आप इसको रोटी के साथ, चावल के साथ भी खा सकते हैं और इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए आप इसमें दही ऐड कर सकते हैं। अगर आपको दही पसंद है तो आप दही डाल सकते हैं। मैंने एक कटोरी इसमें दही डाल दिया है। इस तरह मैंने दो प्रकार की सब्जी बना दी है, एक तो बिना दही वाली बनाई और एक दही डाल के बनाई। थोड़ी सी मैंने बिना दही वाली निकाल के अलग से डोंगे में रख दी है और दही वाली सब्जी अलग से डोंगे में रखूंगी। सब्जी में हरा धनिया बारीक बारीक काट कर डाल लें। मैंने दो प्रकार की सब्जियां बना दी हैं। अब मैं अपना वीडियो यहीं पर समाप्त कर रही हूं, क्योंकि अब मैं रोटी बनाने जा रही हूं। अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ आऊंगी। तब तक के लिए नमस्कार, पहला चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए।